यह बताओ आटा का हसल आये थे क्या हुआ सारी रोटियां जल गई दोस्तो एक ओरत को जीवन में चार ही सुक चाहिए पहला खुबसूरत काया दूसरा पर्स में हो माया तीसरा घर में हो आया और चोथा ऐसा पती जो हर बात पे कहे सुनो हाँ आया समझ गई न दूनो जी पैदा होने के बाद आखे कब खुलती है भाईया गाय की तो खुल जाती है तुरंथ बकरी की खुलती है दो घंटे के बाद बिल्ली की खुलती है छे दिन के बाद और इंसान की साधी के बाद मुझे आज तक पता नहीं चला कि जब रोटी तोड़ कर ही खानी है तो गोल रोटी क्यों बनाएं तो आज का जमाना में एसा बनके रो जैसे 32 दात के बीच में जीब तच में सभी के रो लेकिन कोई से दबनों नी और अगर कई को ज्यादा नाटक करें तो वह ठोक भी दें हाँ जैसी करनी वेसी भरनी ठीक है जब जब पड़ोसन को देखता हूं मन ही मन में सोचता हूं खुपसूर्ती गलत हातों में चली गई यार हाँ पर आप कई कर सका यार है अब तो बस अपन तो देख ही सका है कोई बात नहीं सुनो अगर घर के सारे काम हो गए तो बहार से कपड़े उठा के लिया हूं तुप टेंशे मतले हैं मेरे पहले से उठा लिए थे अच्छा चलो पर एक कप चाय बना दो जान लो मेरी क्या कहां अगर जान हो तुम मेरी मैं तुम्हारी तपस्टा से परसन्न हुआ मांगो बालक तुम्हें क्या चाहिए हे परभू मुझे साधी सुदा से फिर से कुवारा बना दीजिये बेटा मननत मांगो जन्नत नहीं कोई कराई में खाने वालों यार साधी कल लो अरे इसी बहाने तो बारिस हो जाएगी मुझे दूद्या में दोखा तो आम बात है अब सूरज को ही देख लो आता है किरन के साथ रहता है रोसनी के साथ और जाता है संध्या के साथ और आज बरसा भड़क गई तो जाके छुप गया मेगा के साथ बीबी और नोकरी तो सब चाहते हैं और जब मिल जाती है तो लोग दोनों को ही बदलना चाहते हैं